Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, लास्ट वीडियो में हमने बिजोलिया किसान आंदोलन को पढ़ा था, बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में भी आया होगा। तो मैंने बहुत ही इजी तरीके से आप लोगों को समझाने की कोशिश की ताकि आप लोगों को याद रह सके। आज हम करेंगे उसी तरीके से बेंगू किसान आंदोलन, ठीक है, मेवाड़ में ही हुआ था यह आंदोलन और ये आंदोलन भी बिजोलिया आंदोलन से प्रेरणा पाकर ही स्टार्ट हुआ था। तो छोटा सा ही है ये टॉपिक और बहुत जल्दी ये खत्म हो जाएगा बेंगू किसान आंदोलन। तो इसमें कुछ फैक्ट होंगे, नाम होंगे जिनको आपको याद रखना है। तो सबसे पहले याद रखना है बेंगू किसान आंदोलन जो है वह कब हुआ था? 1921 ईस्वी में हुआ था। बेंगू कहाँ है? वर्तमान चित्तौड़गढ़ जिले में है। और यहाँ पर आंदोलन का कारण भी वही था, जागीरदार द्वारा अत्यधिक कर लेना, लाग लेना और बेगार, ठीक है। यहाँ पर नेतृत्वकर्ता कौन है? राम नारायण चौधरी हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है राम नारायण चौधरी जो है वह कमांड किसको संभाल देंगे? विजय सिंह पथिक को संभाल देंगे। यहाँ बेंगू का ठाकुर कौन है? अनूप सिंह है। तो याद रखना है बिजोलिया किसान आंदोलन में कौन था ठाकुर? सबसे पहले जो ठाकुर था 1903 में कृष्ण सिंह था और उसके बाद 1906 में पृथ्वी सिंह था, ठीक है। और यहाँ बेंगू में जो ठाकुर है वह अनूप सिंह है। तो नाम ध्यान से याद रखने हैं। 1921 ईस्वी में क्या होता है कि किसान परेशान होकर मेनाल के भेरीकुंड नामक स्थान पर एकत्रित होते हैं। एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि बेंगू में 1921 ईस्वी में किस जगह पर किसान इकट्ठे होते हैं? तो यहाँ पर मेनाल के भेरीकुंड में होते हैं। सामंती दमन जो है वह चक्र चलता रहा। यहाँ पर जो पहले से हो रहा था कि कर जो है वह लिया जा रहा था, लगान लिया जा रहा था, किसान जो है वह जूझ रहे थे, इस तरीके से ये कार्य फिर भी चलता रहा। किसान जो है सभा में एकत्रित होते थे, बातचीत भी करते थे। अब क्या होता है, 1923 ईस्वी में किसानों के प्रमुख रूपा जी और कृपा जी धाकड़, तो यहाँ पर किसान कौन से थे? धाकड़ थे। तो यहाँ सेना की गोलीबारी से शहीद होते हैं। ट्रेंच के आदेश पर गोलीबारी की जाती है जिसमें रूपा जी और कृपा जी, इन दोनों नामों को याद रखना है, ये शहीद हो जाते हैं। मेवाड़ सरकार जो है इस आंदोलन को दबाने लगी, किंतु ये न दबा और भी उग्र रूप इसने धारण कर लिया, क्योंकि किसानों में से ही दो लोग जो है वह मारे जा चुके थे। अब क्या होता है कि बेंगू के जो ठाकुर हैं अनूप सिंह और राजस्थान सेवा संघ के बीच में समझौता होता है, तो जिसे बोल्शेविक समझौते की संज्ञा दी गई है, ठीक है। याद रखना है बोल्शेविक समझौते की संज्ञा किसे दी गई है? बेंगू के ठाकुर अनूप सिंह और राजस्थान सेवा संघ के बीच समझौता हुआ था कि अनूप सिंह जो है वो अब किसानों की बात जो है वह मानेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा ही उग्र धारण कर चुका था ये आंदोलन।
ठिकाने को मुसरमात घोषित कर दिया गया और लाला अमृतलाल भ्रष्ट और दमनकारी इसको बेंगू का मुस्लिम बना दिया गया। और उसके बाद किसानों की कुछ मांग जो है वो मान ली जाती है। विजय सिंह पथिक जो है 1923 से 1927 तक इनको बंदी बनाकर रखा गया था। तो विजय सिंह पथिक जो है ये कहाँ पर आए थे? तो देखिए इस राजस्थान सेवा संघ की स्थापना जो है 1919 में की गई थी। इसमें कौन-कौन थे? अर्जुन लाल सेठी थे, इसमें केसरी सिंह बारहट थे और विजय सिंह पथिक थे, ठीक है। और इनका उद्देश्य ही था कि राजनीतिक चेतना के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देना, इसीलिए ये लोग किसानों की हेल्प कर रहे थे, किसानों की सहायता जो है इनका जिम्मा इन्होंने लिया था। तो यहाँ राजस्थान सेवा संघ के जो पथिक जी हैं 1923 से 1927 तक इनको बंदी बनाकर रखा गया। तो आज हमने बेंगू किसान आंदोलन को पढ़ा है। आप इस चीज को अच्छे से समझना है आपको कि बेंगू किसान आंदोलन जो है वह क्यों हुआ था, इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, रामनारायण चौधरी थे, यहाँ का जो ठाकुर था अनूप सिंह था, कहाँ पर हुई थी सभा, मेनाल के भेरूकुंड में हुई थी, कौन से किसान मारे गए थे बेंगू किसान आंदोलन के अंतर्गत, रूपाजी और कृपाजी मारे गए थे, किसके आदेश पर गोलीबारी हुई थी, ट्रेंच के आदेश पर हुई थी, ठीक है। बोल्शेविक समझौता किसे कहा जाता है, बेंगू के ठाकुर अनूप सिंह और राजस्थान सेवा संघ के मध्य जो समझौता हुआ था उसे बोल्शेविक समझौता कहा जाता है। तो ये था बेंगू किसान आंदोलन। बहुत ही इजी वे में आप लोगों को समझाया गया है, आप लोग बहुत अच्छे से इसको याद करिएगा, जो भी पॉइंट है इनको हर चीज को आपको ध्यान रखना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट किसान आंदोलन पढ़ेंगे।